हलो कालावस आज हम खड़ें मारूती सुजुकी की ग्रेंड विटारा के सामने स्मार्ट हाइब्रेड इंजन में आती है आप जो देख रहे हैं यह है डेल्टा मॉडल चली आईए इसकी स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं अब बात कर लेते हैं इसके इंजन की 1462 सीसी का अब बात कर लेते हैं इसके ट्रांस्मिशन की मैनुट फइब गेर में में है यह मोडल डेल्टा मोडल है यह विटारा का इसमें हमें हाइडरोलिक सिस्टम नहीं मिलता है ये रहे इसकी बैटरी ये इसका इंजिन बलेनों की तरह इसमें नीचे कुछ कवर अपन नहीं किया गया है ओपन है बोडी इसकी चलिए आगे बात करते हैं इसके डामेंशन्स एंड वेट की लेंद की बात करें 4,345 mm की लें की मिलतीय है और बात कर लेते हैं इसके वील बेस की 26 mm का वील बेस 210 mm के ग्राउंट क्लियरेन्स का साथ मैं आती है अब बात करें इसके कववेट की 1162 kg इसका कववेट है विज और वह आरवीयम के साथ में आती है गाड़ी इसमें आपि उयुक्त médैक रेंड दिकम सर्वाइ बाद कर इसके ग्रील के पियानो फिनिस में दिया है इसके ग्रील को, यहां पर बड़ा सा सुझुका का लोगो मिल जाता है, नीचे पर हमें नमबर प्लेट, टोइंग हुक मिल जाता है, अब चलिए कार के बैक साइड में चलते हैं, यह रहे इसके side profile कि ले सेंट्री के साथ में आती है ग्रेंड विटारा चलिए इसके back side चलते हैं एक्साइड करने पर ऐसे दिखती है हमें ग्रेंड विटारा रहे नॉर्मल ब्रेक के साथ में मारुती सुजुकी के लोगों के साथ में हमें बेजिंग मिल जाती Grain Vitara की साथी में स्मार्ट घैब्रेट की भी मिल जाती है कोई र prin människor model है इसकी कभी बेजिंग नहीं दे रही है भी मारुती बैक साइड में हमें الجन इंडिकेटर ही मिलते हैं canषियर रिवक्लेक्टर एंड स्लाइट मिल जाता है तो क्रूश सकते हैं यह तो बात हुँ इसके बैक सायट की अब चलते इसके अंदर में पीछे हमें साफ़िय क्लिगर रिवे अब हम यह जाता है अप जो कि है कि में खूब सूरत इस्पीर में रपियम यह रहा है इसकी fuel economy बताने का modes वगरेका है यह अब बात कर लेते हैं अपर steering की steering में हमें airbag की basic मिल जाती है Suzuki का logo मिल जाता है cruise control inject करने का और deactivate करने का यहां से button दिया गया है यह रहा है इसके modes mute करने का option यहां पे दिया गया है call connect disconnect करने का option इधर दिया गया है यह रहा है इसका ORBM जो की automatic नहीं है यह vanity mirror मिल जाता है इस side में vanity mirror हमें इसके बाद में ORBM control हमें यहां पे मिल जाते हैं four window up and down automatic का पूर option दिया गया है lock unlock handle दिया गया है engine start stop की button इधर दिया गयी है यह रहा है इसका this event हमें light set करने के लिए इधर में option दिया गया है यह रहा है इसके lights के control इसमें automatic headlamps नहीं आते है delta model है यह यह इसके wiper controls रहा है इसका central console की five speed manual gearbox के साथ में आती है गाड़ी यह रहा है इसका hazard lamp on करने का यह खुब सुरत सा instrument का इसका यह रहा है इसमें lights halogen मिलती कोई भी LED light नहीं मिलती इधर साइड भी vanity mirror available है यह रहा है इसके grab handle यह रहा co driver side seat passenger seat जो भी बोलना चाहे seat belt adjusting दी गई है हमें पूरी तरीके से यह रहा है इसका lock unlock option यह window up-down का यह रहा है ग्रेंड विटारा का AC wind यह हमें brown color सा मिल जाता है बट यह hard material है कोई भी soft material हो गरे नहीं मिलता है यह चलिए यह तो बात हुए इसके front side की 5-speed manual gearbox है handbrake यह armrest के अंदर ही storage मिल जाती है यह seat belt lock का option दिया गया इस side में चलिए यह तो बात होगा इसके front side की अब बात कर देते इसके back side की चलिए सीधे चलते rear side में हम बात कर देते इसके seat की manual adjusting दी गई है यह इधर साइड से back इधर से आप पगरे होगी चलिए अब चलते back side में चलते अंदर side में अपन काफी अच्छा space है बहुत ज्यादा legroom है headroom में possible हो दिखा पा रहा होगा मैं इतना headroom के लगबग बच जाता है इसमें इतना headroom है बीच में भी as usual हर कोई गाड़ी में जैसा रहता है वैसा ही दिया गया है इसमें पीछे एसी वेंड दिये गया है यह इसका फ्लो कंट्रोल है कि एक्षेंज करने का है इस पॉकेट सेट पॉकेट्स लॉक अनलॉक हैंडल मिरर सॉरी विंडो अप डाउन को ऑप्शन दिया गया यह उपर हमें आपे रिडिंग लैंप मिल जाता है इधर ऑन इधर आफ बीच में दूर वाला रह जाता है इधर भी इधर साइड भी ग्रेव हंडल दिया गया है इसमें कुछ भी अफन टू करके लिजा सकते हैं में इधर साइड भी ग्रेव हंडल इटने के बाद भी इतने इस पेस है कि तीन लोग आराम से बैठ सकते हैं यहां पर हमें यदि दू इजन जा रहे है हमें आम रेस्ट मिल जा यहां पर रिक्वेस अंसर ओपन करते ही हाइड्रोलिक दी गई है इसमें यह रहा इसका 260 लिटर का बूट स्पेस जो की 370 लिटर के आसपास हो जाता है यहां इसकी पासल ट्रे यहां पर 60-40 के रेसियो में सिट एड्जिस्टिंग दिया हुआ है यह रहा इसका बूट जो कि रीम में है ना कि अलॉइविल में गाड़ी में रीम ही आते हैं अलॉइविल नहीं आते हैं चलिए यह तो बात हुई इसकी बूट स्पेस की हमें यहां से हैंड्पूल का ओप्शन मिल जाता है बंदो जाती है चलिए अब बात कर लेते हैं वीडियो के आगे की आज ह कि आपको किस टाइब की वीडियो चाहिए इसके बारे में कमेंट जरू करना यह रहा हमारे लक्की बाई आपने पहले व्लाग में देखा होगा तो चलिए आज के व्लॉग को यहीं एंड करते हैं व्लॉग बोलो या फिर बीजिए जो भी बोलो तो मिलते हैं किसी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत